सूत्रों से मिल रही खबरों के मुताबिक मंत्री मंडल में 19 नए मंत्री शामिल किये जाएंगे जबकि 8 मौजूदा मंत्रियों की छुट्टी आज हो सकती है शपत ग्रहन राश्टपादी भवन में सुबा 11 बचे होगा माना जा रहा है कि इस विस्तार में मोदी की नजर यूपी पंजाब और उत्राखन के विधान सबाचनावों पर है साती क्षेत्रिय सहयोगियों को मंत्री मंदल में जगां दे कर संतुलन बनाने की कवायत भी आज इस विस्तार के रूप में होगी यूपी के जिन चेहरों को शामिल किया जाएगा उनमें यूपी के मिर्जापुर से अपना दल की सांसाद अनुप्रिया पटेल संसद महिंदर नाब पानडे, शाजापुर से संसद क्रिष्णा राज संभावे चेहरों में शामिल है मंत्री मंदल के संभावे चेहरे इस waktu आ देख रहे हैं आनुप्रिया पटेल, महिंदर नाब पानडे, खृष्णा राज इन लोगों को आज मंत्री मंदल में शामिल किया जा सकता है अरजुन राम मेगवाल, सी आर चौधरी, पी पी चौधरी इन्हें भी आज मंत्री मंदल में जगा मिल सकती है एसेस आलू वालिया, फगन सिंग कुलस्ते, अरजे टम्टा ये वो संभावित नाम है, जो अब लगभक तैम आने जा रहे है भाबोर, भामरे और राजन, गोहें के नाम भी संभावित चहरों की लिस्ट में शामिल है रामदास अठावले, और इसके लावा, एमजे अकबर के नाम भी सामने आ रहे है विजे गोयल, अनल, माधवदवे, पुरशोतम, रुपाला, मंसुख भाई, मंडाविया तो ये वो चहरे हैं जिन्हें आज मोदी मंत्री मंडल में जगा मिल सकती है और अब आपको दिखाते हैं वो कौन से चहरे जिन्हें प्रमोशन मिल सकता है मुक्तार अबास नकवी, जो अपसंखियक राजमंत्री है, जैन सिन्हा, वित्र राजमंत्री, निर्मला सीतरामन इन्हें प्रमोशन मिल सकता है, पियूश, गोयल, धर्मेंदर प्रधान, संजीव, बालियान इनके कामकाज को देखते हुए, आज इन्हें प्रमोशन मिल सकता है वो चहरे जुनका आज इस काबिनेटरी शावल में प्रमोशन हो सकता है मन्सुख भाई मंडाविया अजन का नाम भी संभावितों की लिस्ट में हैं उनसे बात की हमारे संभादाताने सीधे सुनते हैं आज मोदी मंत्री मंडल का विश्टार हो रहा है और आज का दिन तीन सांसनों के लिए मतपूर्ण है और वे तीन सांसद हैं जो की साइकल से संसद भावन जाते थे उनमें एक हैं मनसुख मंडविया साप मनसुख मंडविया साप आपको भी मंत्री मंडल में शामिल किया जा क्लाइमेट कलब में अभी भाविश मेंबर हो चुके है जो साइकल लेकर पारलामेंट चलते हैं उमरा उद्धेश है यह हमारा हमारे लिए प्लाइमेट के प्रति हमारा पैशन है और एंपेशन के अनुसार हम सब लोग साइकल लेके चले पर्यावरण की रक्षा होगी क्लाइमेट की रक्षा होगी स्वासथा की रक्षा होगी वैज यही देश को अमारा प्रधान मंत्री नरेंद्र बाइ क्या पहली दिया जाता तो अच्छा रहता है कि हमारे प्रधान जो विजनेरी प्रधान मंत्री है उसका नेतरुत्वों में देश आगे बढ़ रहा है जो ही जिसको ही मंत्री मंधल में रखे सब लोग राष्ट के लिए जो काम कर रहा है मुझे लगता है कि वो ही पूर्ण है और अच्छा है क्यामरामेन गंगा के साथ राकेश कुमार सिंग इंडिया न्यूज दिल्ली तो मोधी कैबिनेट का चेहरा बदलने वाला है शाज जहापूर से सांसेट कृष्णा राज को भी मंत्री मंडल में आज जगा मिल सकती है उनसे भी बात की समधाता राकेश कुमार सिंग ने मोधी मंत्री मंडल का अजबिस्तार हुआ है और मोधी सर्वार में आज शामी मुझा राज जी आज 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 शामी मुझा राज जी आज जोटार हुआ है आज मंगल का दीन है सुझा जी मंगल का दीन है वह अगे भी आती रही हुआ यह हमारा अपना पूजा है वह हमिठी है मनत मांगने की नहीं होती है एहसास की होती है कि करिशना जी यहाँ पर पहुंची है हनुमान मंदीर और उनका साथ तोर पे कहना है कि आज का दिन जो है काफी मौतफूर्ण है और इसलिए शुब शुरुवात किया जाए और इसलिए जो है हनुमान मंदिल पहुची है तो आमने गंगा के साथ राकेश कमार सिंग इंडिया नियू दिल्ली तो आप पत्नी हैं काफी आहम दिन है आज आपके पती को मंति मंदल में जगह दिया जा रहा है तो अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है क्या विभाग मिलना चाहिए क्या आप सोती है कि क्या भी भाग लिया जाए तो विभाग तो देखो मैं मिली जाने देखा हम अभी तो जा रहे हैं मिलेगा जब बता चलेगा अच्छे हमारे साथ अर्जुन रामेगवाल जी की पोती भी हैं क्या कहींगे अपने दादा जी के लिए आदी मुझे बहुत अच्छा रगा है मैं दो दिन से सोनी पाई हूँ आप क्या चाहेंगे कि दादा जी को क्या भी वहाग मिले क्या डिपार्टमेंट मिले मिलने के बादी तो पता चलेगा लेकिन नीन नहीं आई राद वर नीन नहीं आई अच्छे और उनके परिवार के सदस्ते हैं आप बताइए आज जो है मंत्री मंडल में जगह दिया जा रहा है मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे नाना जी को अतलब जो उनको बनना चाहिए था वाकर राजवन्दूं की जो महनत थी इतने सालों की वाकर काम आई काँ आई आप बताइए आप लगाफार जो है अजुना मेंगवाल जी करेंगे गड़ गंटे पुझे पुझे पुझा पाठ पुरा किये परिवार के साथ बहुत अच्छा लग रहा है सुब कामना ये देनी जो ब्हगवान का आशिरवात लेना जरूरी है सबसे बड़ा उपर भगवान है उसका आशिरवात बहुत जरूरी है तो आपको उम्यद है कि आच्छा करेंगे कुछ भी दो इंगो प्राइछ आप क्या चाहरेंगेर उस्सेया कि लिकाहती रिख्ट हुए लेकिन क्या आप संसथ भांग जाते रहेंकि हैं क्या मंत्री बनने के भाद विदört में। तो यह थे आज का दिन काफी मदबन है और करीब देड़ घंटे तक यहीं पर जो है अपने परिवार के साथ पूजा अर्शना किये और उन्हें भगवान से अश्रवाद लिया ताकि जो नई जीमवारे उन्हें मिल रही है उसमें सफ़ालो पाएं कि अब रामन गंगा के तो मुझे बड़ा अच्छा लगा और मैं सब का बहुत आबारी हूँ खास करके हमारे कुरान में दे मोधी जी का हमारे नेताओं का और हमारी जानता जो मेरे खेरतर है मैं जिनके अश्रवाद से मैं यहाँ पर आया हूँ आपको मंतरी मंदल में जगा दी जा रही है क्या कुछ पता चल पाया कौन सा मंतरा अपको मिलने वाला है यहाँ पर और किस तरह का काम आप तरह करेंगे हैं हम पर जो जवाबदारी सोपी जाएंगी बड़ी इमान दारी से महनत से लगन से पूरी करेंगी तो इसके अबावाज ज़रम बात तेरे प्रात्मिक्ताओं की तो क्या प्रात्मिक्ता आपकी रहने वाली हैं किस तरीके से आप काम करेंगे और अब तक का जो काम करा उसमें क्या क्या उप लगन देखिए मोधी है सरकार के दो साल पूरे हो गए हम विकास पर्व मना रहे ह इसके दो साल में बहुत सारी उपलब दिया है जो हम लोगों के सामने जन्ता के सामने रख रहे हैं लक्ष बहुत बड़ा है और भी बहुत कुछ बाकी है और हम विकास, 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 के अलावा कोई बी अजЕंडा नहीं विपक्षित चाहे जो भी कहे जो भी नौन इशिस को उठानी की कोशिश करेंगे हम दिहन नहींगे नहीं हम प्रगति के रहा पे निकले हमरे निता के साथ और इस भारत का नो निर्मान भारत का निर्मान परके ही रहेंगे दो साथ पहले अपर दो से दिखाए गया आप पुर्टिगर दी गए लोग सवा की इस पर भरो और इस वक्त दो संभादाता आप आए साथ सीधर जुड़े हुए हैं दिली से ब्यूरो चीफ राकेश कुमार सिंग हमारे साथ जुड़े हुए हैं साथी लखनाउ से अर्विन चत्रवेटी भी हमारे साथ है राकेश कितना महत्वपून आज का ये कैबिनेट री शफल है देखना दिल्चस्प होगा हम जानते ही हैं संभावतों के कौन-कौन से चेहरे हैं वो लिस्ट भी लगभग अत्य ही मानी जा रही है और ये भी बहुत दिल्चस्प होगा कि जब री शफल होता है तो किसको कौन सा मंत्रा ले दिया जाता है किसकी छुट्टी होती है देखे तानिया आज मोधी कैबिनेट का चेहरा बदलेगा और बिस्तार में आपको साफ दिखाईगा कि चुनावी समिकरन के अनुसार किस तरह से जो है मंत्री पद दिया गया है जहां तक बात किया जाए उत्तर परदेश को लेकर उसको ध्यान में रखते हुए मंत्री बनाए गया है जहां तक बात किया जाए उत्तर खंड क्योंकि आने वाले समय में उत्तर खंड बे भी चुनाव है तो वहाँ से अजय टम्टा को वहाँ से जगह दी जा रही है रही बात देश के अन्ने राजियों से गुजरात की बात किया जाए तो गुजरात के काफी जो है दो वहाँ से मंत्री को जगह दी जा रही है और एक जो मंसुख भाई है वो मोदी प्रधान मंत्री नेदर मोदी के काफी करी भी माने जाते रहे हैं और उनको मंत्री मंडल में जगह दी जा रही है अर्विन उत्र प्रदेश में चुनाव होने है और उसके मद्दे नजर बहुत ज्यादा तवज़ो उत्र प्रदेश को कि आज काबिनेट विस्तार में दी जा रही है ये एक बड़ा सवाल बनता है यूपी को आज क्या क्या मिलेगा इस काबिनेट विस्तार से और इस सवाल ये भी है कि जहां कहा जा रहा है 75 साल की उम्र के जो से बड़े लोग मंत्री मंडल में हैं उनकी छुट्टी हो सकती है जिसमें नजमा अबतुला का नाम तो है लेकिन क्या इसी फॉर्मिले के तहट करड़ाज मिश्रा को भी हटाया सकता है क्योंकि यूपी के चुनाओं के मद्दे नजर और क्या उन्हें हटाना ठीक इस वक्त होगा तन्या बड़ी महत्पूर्ण बात है उत्तर देश में जो 2017 का विधान सबाद चुनाओं होना है उसको लेके ये जो है विस्तार हो रहा है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरीके से जातिगत समिक्रण का ध्यान रखा गया है कृष्णा राज जो की पासी जाती से आती है उनको मंत्री बनाया जा रहा है अनुप्रिया पटेल जो की कुर्मी जाती से आती है और पुर्वांचल में एक बड़ा दबदबा रखती है उनको मंत्री बनाया जा रहा है और महेंदर पांडे जो की चंदाउली से सांसद है जो की बनारस के बगल में पड़ता है उनको सांसद बनाय जा रहा है वो ब्रामर जाती से आते हैं कलराज मिश्रा जिनकी उम्र 75 साल से ज़्यादा हो गई है रमा संकर कटेरिया जो कि संगठन में जाना जाते हैं इन लोगों को हटाने की बात हो रही है और मैं आपको बता दू कि ये जो सारा जी सफल है सिर्फ 2017 के विधान सवाचुनाओं को ध्यान में रखके किया जा रहा है क्योंकि BJP जातिगज समिक्रण को साथने की कोसिस कर रही है जिस तरीके से उसने पासियों को लुभाले के लिए पासि जाति के व्यक्ति को महिला को जो मंत्री बनाने का काम किया है दूसरी मात्पुन बात है कि जिस तरीके से आमने शाह भी एक बड़ी रैली में गहे थे आपको याद होगा अनुप्रिया पटेल के साथ उन्होंने बड़ी रैली की है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अनुप्रिया पटेल भी मंत्री बनने जा रही है जिससे कुर्मी, कुर्मियों में जो है वो भाजबा की पैट हो सके और 2017 के विधानसवा चुना में उनको उसका फाइदा मिल सके दूसरी तरफ मैं आपको बता दूँ कि महंदरनाथ पांडे जो है संकटन से डुड़े हुए हैं और चंदावली के सांसद हैं आपको याद होगा कि जब बीजेपी की सरकार थी तो वो चिकिसा मंत्री हुआ करते थे आप उनको एक बार फिर से केंदर में मंत्री बनाया जा रहा है और ये ब्रामनों को लुवाने की भारती अंदापार्टी की तरफ से कोशिश की गई है बिलकुला तो अर्विन दाप बता रहे हैं कि कितना मेपवपूर्ण जाती है समी करण है आज जब काबिनेट का विस्तार हो रहा है आपने अपना दल के अनुपिया पटेल का जिक्र किया जिनने माना जा रहा है कि आज मोदी काबिनेट में जगा दी जाएगी अपने भारती जनता पार्टी और अपना दल के साथियों की जो भावना है उसको नमन करती हूँ मैं समझती हूँ कि ये भाव जब कहीं न कहीं मेरे कारकरताओं ने विर्थ किया है तो आज हम सभी कोई अफसर मिला है शपक ग्रहंड होगा और उस पर ये बड़ी कविज आप लगाता देखते रहेंगे हमारे दोनों समवादाता इस वक्त हमाई सब बने हुए है एक छोड़े से ब्रेक के लिए हमें आपर रुक रहे हैं होंगे फोरण हासर में से कुछ के पहले रियाक्शन्स भी सामने आ रहे हैं शपक ग्रहंड से ठीक पहले सीवे सुनते हैं साधान से कारीकरता होते हैं मुझे जीला पंचायत उसे निकाल करके बिधायक, राजी मंतरी, कैबिनेट मंतरी और आज सांसर के और फिर मंतरी के रूप नभी पार्टी ने मुझे ये दाई तो दिया है और जितनी भी जिम्मेदारिया मुझे आज तक मिले हैं उनको मैंने पूर निस्था के साथ किया है जो भी जिम्मेदारी आएगी, उस जिम्मेदारी का निर्वान वाखुपी से जन्ता के हितमे, देश के हितमे और मरेंग नोदी जी के नेतवत में उनके निर्देश पर जसा अच्छा होगा इस देश के हितमें वो करेंगा प्रणमंत्री जी जी जो अप्रेक्षा है वो बहतर काम को लेके है और उस अप्रेक्षा पर प्रणमंत्री जी के मार्डर्सन में बहतर परड़ाम देने की पुरी कोशिस की जाएगी चेहरा बदलने वाला है सूत्रों से मिल रही खबरों के मताबिक मंत्री मंडल में 19 नए चेहरे शामल किये जाएंगे जबकि 8 मौझूदा मंत्रियों की छुट्टी भी हो सकती है ग्राफिक्स को ज़री आपको दिखा रहे हैं 19 वो संभाविच चेहरे जो माना जा रहा है कि मंत्री मंडल में शामल होंगे अनुप्रिया पटेल महेंदर नाथ पांडे कृष्णा राज इन्हें मंत्री मंडल में आज जगा दी जा सकती है इसके लावा बीकानेर से अरजुनरा मेगवाल, नागोर से सियार चौधरी, पाली से पीपी चौधरी को भी आज मंत्री मंडल में शामल किया जा सकता है डाजी लिंग से सांसेट, एससालूवालिया, इसके लावा फगन सींग कुलस्ते, और अल्मोडा से अजेट तम्टा को भी आज मंत्री मंडल में जगा मिल सकती है इसके लावा जस्वन सिंग भाबोर, सुभाश भामरे, राजन गोहैन को भी आज मंत्री मंदल में शामिल किया जा सकता है रमेश जिगजिया गानी, रामदास अठावले और एम जे अकबर के नाम भी संभावितों की लिस्ट में हैं जे गोयल, अनल मादवदवे, पुरशोतम रुपाला, मंसुख भाई, मंदाविया का नाम भी संभावितों की लिस्ट में शामिल है माना जा रहा है कि ये लिस्ट लगभक तै है, ये वो नए चेहरे ने जगा मिल सकती है और अब आपको दिखा रहे हैं वो चेहरे जिनका प्रोमोशन हो सकता है, मुक्तार अबास नकवी, जैन सिन्हा, निर्मला सीता रमन, पियूश गोयल, धर्मेंदर प्रधान, संजीव बालियान, इनका प्रोमोशन भी लगभक तै आज माना जा रहा है चले वो चेहरे जिनका प्रोमोशन हो सकता है, उनकी भी लिस्ट जो सामने आ रही है वो आपने देखी हैं इस वक्त बातचीत के लिए हमाई साथ स्टूडियो में वरिश पत्रका जैशंकर गुपता जी जुड़े हुए हैं साथी लकनाओ से समभादाता अर्विन चतूवेदी हमारे साथ लगाता जुड़े हुए हैं, दिल्ली से भी हमारे समभादाता हमारे साथ जुड़ेंगे लेकिन उससे पहले समभावतों की लिस्ट में विजय गोयल का नाम भी है विजे गोयल से हमारे समवादा था अजीत ने खास बातचीत की है सीधे सुनते है विजे खास बातचीत की है उसके हिसाफ से हमें भी पूरा योगडान देना है ताकि जनता की समस्याओं को और जनता के बीच में जो और काम करने हैं उनको हम कर सके हैं वारज साल तीन दिन का गए उसके बागस से आजी मौका मिलना है अगटरल जी की समय अब मोडी स्टकार के अगया आप्ना मंतरी पथ को जादा मेहता देते हैं पार्टी ने हमेशा हमें कारे दी है और जब नहीं कारे होता तो हम खुद अपनी कार लेकर आउड़ीवन का विरोध करने निकल जाते हैं। तो उसलिए जब एक बार पार्टी सैनिक को त्यार कर देती है तो उसका फर्जी है कि वो अपने हिसाब से काम ढूंडे और करें। इसलिए मुझे कभी कोई गैप नहीं दिखाई देता तो कि मुझे मालूम है कि इस देश को आगे ले जाने के लिए मोदी जी के पच्चिनों पर चलना बनेगा। जी है। छाफ से इसमे मैदारिय आभी पास राफी दिखाए इस और मोदी जी के सर्थ जेख रहे हैं आप और क्या चाहा रहे हैं ? मैंने बहुत पर्दधानमंजर के साथ काम किया। अटल जी के साथ किया क्या, किन्तो गुजराल साफ से और मुरादिर साई से भी मेरे अच्छे संबंध रहे हैं और मोदी जी के साथ काम करने का पर अलगी उफसा है जब मैं प्रधान मंतरी काराले में था, तो अब उस समय हमारे प्रधान मंतरी गुजरात के मुख्य मंतरी थे हैं, तो हमारी अक्सर बात होगा करती थी थी, तो मैं उनके लिए नया नहीं हूँ, उन्होंने मेरा काम देखा है, सवाल इतना है, काम पे खरावता है। जम्यदारियां जो में लेंगे क्या उसे निवाएंगे हैं? तो साथ तरफ पर है कि जिससाब से पूरी जम्यदारिया उसको निवाएंगे और जिससाब से मोधी सरकार ने उन्हें काम दिया है, वोटोटी फॉल इसे उन काम करते लिए, केमाने सुनने के साथ अजी शर्वास जो नए चेहरे शामिल किये जाने हैं, उनमें से एक नाम मनसुख भाई मंडाविया का भी है, वो चेहरा जो की साइकल से संसर तक जाने के लिए जाना जाता है, उनसे भी बाचीत की हमारे समवादाताने सीधे सुनते हैं आज मोदी मंत्री मंडल का विस्तार हो रहा है, और आज का दिन तीन सांसनों के लिए मतपूर्ण है, और वे तीन सांसद हैं, जो की साइकल से संसद भाई जाते थे, उनमें एक हैं मनसुख मंडविया साब, मनसुख मंडविया साब आपको भी मंडविया साब, आपको भी म साइकल से संसद अभी भी जाएंगे? कि ऐसे पनले मंत्री जगह दे जाएंगे? मंत्री मंडल में कब जगह दी जाएंगे? कब जगह दी गएगे? वह हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है! हमारे लिए महत्वपूर्ण ये है कि हमारे प्रधान मंत्री जो विजनेरी प्रधान मंत्री है उसका नेतरुत्वों में देश आगे बढ़ रहा है जो ही जिसको ही मंत्री मंडल में रखे सब लोग राष्ट के लिए जो काम कर रहा है मुझे लगता है कि हो ही पूर्ण है और अच्छा है क्यामरामेन गंगा के साथ राकेश कुमार सिंग, इंडिया न्यूज दिल्ली मोदी मंत्री मंडल का अज बिस्तार होना है जो ही मंगल का दिन है आगे भी आती रही हूं क्या मननत यह है यह हमारा अपना पूजा है वो एंबूती होती है ज़िए बाचीत के लिए जैशंकर गुपताजी माइसाथ स्टूडियो में लगाता जुड़े हुए हैं जैशंकर जी जो संभावितों की लिस्ट है जिनका प्रोमोशन होना है वो लिस्ट यह तमाम लिस्ट लगभग तैही मानी जारी है जिनकी छुटी होनी है वो लिस्ट जिन राज्यों में चुनाव आने हैं उनके मद्दे नजर सोशल रीजनल एक बैलन्स बनाने की कोशिश क्या आपको लग रहा है इन साभावितों को चेरे को देखकर कि यह एक मूल वज़े है इस विस्टार के देखें यह तो पर्ष्ट साही है जो चुनावी राज्यों है चार-पांच राज्यों में अगले साल के सुरुवात में ही चुनावने वाले हैं बिधान सभाओं के एक तो उसको सामने रखा गया है दूसरा यह कि जो पर्धान मंत्री ने अपना जो दृष्टी पत्र बनाया हुआ है जो उन्होंने मत्वकांशी अपनी योजनाएं बन चार घंटे तक मैराथन मीटिंग हुई थी उसमें लोगों से पता किया था कि किसने किया किया किसने और क्या करना है उसको देखते हुए जरूर यह लग रहा है कि यह खाका बन जाए क्योंकि अब हमको नहीं लगता कि इसके बाद आओ समय उनके पास रहेगा क्योंकि दो स अगले साल चुना होगा हमको लगता है कि फरवरी मार्ज के आसपास में चुना हो जागा बिना करवा का तो उसमें अगर भारती जनतापाड़ी जीत के आती है तब तो बहुत अच्छी बात है और खुदाने खासता अगर इस्तिती गवाय आती है तो फिर आगे के दिन उन प्रिया पटेल कुर्मी जाती की हैं अपना दल उनके पिदाजी सोने लाल पटेल जी ने बनाया था और ये जो अपने साहजाहां पूरसे हैं कृष्णा राज हैं तो इस सबको देखते हुए लग रहा कि आज आप देखिएगा कि मोधी मंत्री परसद में तकरीवन अगर ने इन तीनों को सामिल कर लिया आता है तो 16 17 मंत्री हो जाते है तो आप समझे ये कि प्रहान मंत्री लोग उतनर फोकस इदर बहुरा फोकस गदेश पर कियोंकि 2017 के शुरवारत में उतनाएश में चुनाओ भी है इस पर बातचीत करेंगे अब रहे थी कि आप नराजगी में कुछ चर्चा ने मुझे कुछ नहीं कहिना है मैं शेपद यूदी में जा रहा हूं जा रहा हूं तैंक्यू यह थे अनंद्गीते